एक सोल्जर ये नहीं पूछता देश ने उसके लिए क्या किया, पूछता है वो देश के लिए क्या कर सकता है।
Pathaan, shahrukh khan की नई पिक्चर जो 25 जनवरी को रिलीज़ होने वाली है, उसका आज ट्रेलर रिलीज़ किया। एक झलक में देख के लगता है कि ये ट्रेलर ठीक ठाक ही है, जैसे टीज़र था, और इसीलिए ट्रेलर को देख के बता नहीं सकते कि पिक्चर अच्छी होगी या नहीं। हाँ, एक्शन से भरपूर होगी। उम्मीद तो है कि Pathaan को थिएटर में देखने में मज़ा आएगा। इसके दो कारण हैं। एक, इस फिल्म का डायरेक्टर वही है जिसने वॉर को डायरेक्ट किया है, और दूसरा, ये शॉट, इसे देखकर मैं हूँ ना वाली फीलिंग आती है, क्योंकि इस शॉट में Pathaan के चेहरे पर ज़रा भी घमंड नहीं है जो बाकी के ट्रेलर में दिखता है। तो हो सकता है कि ये पिक्चर अच्छी हो। हाँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप एक दृश्यम टाइप कहानी एक्सपेक्ट करो। इसकी स्टोरी एकदम सिंपल है। एक विलेन है जो भारत को बर्बाद करना चाहता है, एक हीरो है जो देश को बचाना चाहता है, और एक हीरोइन है जो हीरो की मदद करती है, और होपफुली इस पिक्चर में वो मरती नहीं है। बस। एक और बताने वाली बात यह है कि इस पिक्चर में एक्शन तो भर भर के है। जितना भी वीएफएक्स और स्टंट डबल से करा सकते थे इतना उन्होंने किया है। लेकिन समझने वाली बात यह है कि Pathaan के जो एक्टर है वो वॉर के एक्टर से 10 साल बड़े हैं, तो इनसे वॉर जैसी फाइटिंग की एक्सपेक्टेशन रखना गलत होगा। एक और शॉकिंग बात जो मैंने इस ट्रेलर के बारे में नोटिस की वो ये कि इसमें वाव फैक्टर नहीं है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? 2021 के अंत में Pathaan जैसी ही एक पिक्चर आई थी, सूर्यवंशी। उसमें एक नए कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस करने के लिए दो पुराने कैरेक्टर्स आए थे, और क्योंकि उनका सूर्यवंशी के एंड में बड़ा योगदान था इसलिए उनको ट्रेलर में भी दिखाया था। लेकिन Pathaan के केस में भले ही YRF यूनिवर्स का लोगो दिखाया है, लेकिन इस यूनिवर्स के जो दो पुराने कैरेक्टर्स हैं उनको नहीं दिखाया। इसीलिए डर लग रहा है कि ऐसा तो नहीं कि कैमियो के नाम पर बस उन दो एक्टर्स के चेहरे दिखा दिए कंप्यूटर पर और बस बोल दिया कि ये तीनों हीरो एक साथ दिखेंगे 2025 की किसी पिक्चर में। अब बस देखने वाली बात ये रहेगी कि दो पिक्चरों को जो मैंने Pathaan से कंपेयर किया, इसमें सूर्यवंशी ने कोविड रिस्ट्रिक्शंस होते हुए भी ऑलमोस्ट 300 करोड़ कमाए और वॉर ने ऑलमोस्ट 500 करोड़ कमाए। तो क्या लगता है आपको Pathaan कितना कमाएगी? और एक और प्रश्न है, इस YRF यूनिवर्स में क्या धूम के कैरेक्टर्स भी है? आपको क्या लगता है कमेंट्स में बताइएगा। Pathaan रिलीज़ होने पर उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तब तक के लिए अस्थिर चित्र चैनल पर बने रहिए।
जय हिंद।